स्वागत है दोस्तों आप सबों का icd classes में। और आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Biomimicry. जी हाँ, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Biomimicry, जो आपका बायोलॉजी है, जो आपका नेचर है, वो कैसे एज ए इंजीनियर काम करता है और कैसे हमारे जो डेली लाइफ के जितने सारे भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व कर सकता है, कैसे Biomimicry काम करता है। और जो हाल में ही आपका किस IIT ने Biomimicry के लिए एक स्पेशल कोर्स, आपका फुल सेमेस्टर कोर्स लाने का बात कहा है, तो इसके बारे में हम लोग भी डिस्कस करेंगे। जो भी इससे रिलेटेड चीज़ें हैं, Biomimicry क्या होता है, कौन सा इंस्टीट्यूशन इसको लाने की मांग कर रहा है, कौन कौन से प्रोफेसर उसमें पढ़ाएंगे, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ ही कुछ एग्जाम्पल भी देखेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये क्लास। इसमें हम लोग जानेंगे कि कैसे टर्मिट माउंट से आपका एक एसी से भी ठंडा रहने वाला ऑफिस बन गया है ना, बिना एसी के। तो इसको डिस्कस करते हैं। तो देखिए, जो आपका IIT मद्रास है ना, ऑफर क्या है कोर्स, कौन सा Biomimicry कोर्स ऑफर किया है। Biomimicry कोर्स ये ऑफ, ऑफर करने वाला पहला IIT तो बन ही गया है। ऐसे और कई सारे कोर्स चलते थे मगर उतने बड़े स्केल में नहीं चलते थे। देखिए, जो आपका Biomimicry है ना, ये आपके डेवलप्ड सिटी में, डेवलप्ड कंट्री में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। जैसे कि आपका जापान में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज है, अमेरिका में हुआ। तो जो आपके बड़े बड़े कंट्री है उसमें आपका Biomimicry एज ए सब्जेक्ट रहता है और इसकी काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है Biomimicry. ओके, तो हम लोग पहले जान लेते हैं कि Biomimicry एक्चुअली में है क्या। तो biomimicry is the interaction of biology and engineering, मतलब कि आपको बायोलॉजी से और इंजीनियरिंग को रिलेट करके देखना है। आप बायोलॉजी इसमें कर सकते हैं। बेसिकली देखिए, होता क्या है ना कि हम नेचर से बहुत कुछ चीज़ें समझ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, है ना। और इसी नेचर में आ जाता है हम लोग का बायो। बायो मतलब क्या होता है, जीवन आ जाता है। तो जीवन की जो स्टडी होती है बायोलॉजी आ जाती है। तो बायोलॉजी में जितने भी जीव है, बेसिकली बात ये हो रहा है कि जो हमारे नेचर में जितने भी जीव है उससे हम लोग चीज़ें को सीखें, उनके जो स्किल्स है, उनके जो टेक्निक्स है, बहुत सारे अलग-अलग स्किल्स है, बहुत सारे अलग-अलग टेक्निक्स है, बहुत सारे डिफरेंस क्रिएचर हैं जिनमें अलग-अलग तरीके के उनके ऑर्गन्स भी है, है ना। तो उनसे सीखे और एज ए इंजीनियरिंग हम लोग उसको इम्प्लीमेंट करें अपने लाइफ में, अपने जो भी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, इंजीनियरिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व करने में, है ना। तो ये IIT मद्रास का जो आपका बहुत बड़ा एक स्टेप हो सकता है, बहुत जल्दी ये ऑफर करेगा आपको और एक नया सब्जेक्ट आपको पढ़ने को मिल सकता है Biomimicry. और बात की जा रही है तो ये फुल सेमेस्टर रहेगा, है ना, ये आपका फुल सेमेस्टर रहेगा। ऐसा नहीं कि ये आपको साइड सब्जेक्ट या कुछ नहीं, नहीं, ये आपका फुल सेमेस्टर रहेगा। उसका सारा प्लान बन चुका है अब तक कि कैसे उसको आगे पढ़ाया जाएगा, कैसे पढ़ाना है, कैसे उसका जो आपका ब्लू प्रिंट है वो सब सेटअप कर दिया गया है कि आप कैसे उसका क्लासेस वगैरह हो गए। तो बेसिकली इसमें क्या हो रहा है, आपका Intraction हो रहा है बायोलॉजी से, आपका Intraction हो रहा है आपका नेचर से, और नेचर से ही सीखना है आपको और उसको अपने डेली लाइफ में उसको प्रैक्टिकली आपको उतारना है। क्योंकि आप देखिए कई सारे जो इंसेक्ट्स हैं, कई सारे वर्क करते हैं, है ना। चींटी अपना काम करती है, कई सारे इंसेक्ट, कई सारे उसके पास स्पेशल ऑर्गन्स है, वो कुछ काम को कुछ इस तरीके से करते हैं जो एज ए इंजीनियरिंग हम लोग उसको रिलेट कर सकते हैं।
है ना। जैसे कि आप लोग समझ सकते हैं, एग्जाम्पल मैं पहले आपको दे देता हूँ कि जो आपका जापान में था, जापान में जो ट्रेन था, है ना, तो हुआ क्या था ना, जो शिनकानसेन जो ट्रेन की बात की जा रही है, टोक्यो के जापान की बात की जा रही है, तो ये इंस्पायर्ड किया गया था किससे, किंग फिशर बर्ड से इंस्पायर किया गया था। अब किंग फिशर बर्ड से इंस्पायर्ड कैसे किया गया था, तो अब हम लोग ये समझते हैं कि जो पहले हम लोग का जो मेट्रो ट्रेन होता था ना, वो गोल होता था आगे, ऐसा ऐसा ही गोल रहता था। ये आपका जो पार्ट दिख रहा है ना, एक्स्ट्रा पार्ट, ये आपका नहीं होता था। लेकिन इससे क्या इशू होता था, क्या इशू क्रिएट हो गया था, तो जब भी टनल के अंदर घुसता था, जब भी टनल के अंदर जो आपका ये मेट्रो ट्रेन घुसता था, तो क्या होता था ना कि काफ़ी ज़्यादा साउंड आता था। और वो साउंड क्यों आता था कि एयर आता था, वहाँ से एयर जैसे बाहर निकलता था और इधर से आपका कौन सा आ गया, मेट्रो ट्रेन आ गया। मान लीजिए आपका टनल है ना, ये आपका टनल है, यहाँ से आपका एयर है। अब टनल में तो आपका एयर फ्लो होता है ना, एयर निकलता है ना, ये इसका कॉन्सेप्ट आप साइंस पढ़ो तो आपको अच्छे से पता होगा, है ना। नहीं पता है तो यार जानो, इसको जाना बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर आपका क्या होता है, जो आपका टनल रहता है तो टनल से आपका एयर निकलता है। तो जैसे ही यहाँ से मेट्रो ट्रेन गुजरता था ना, तो आगे उसका जो ये पोर्शन था वो गोल था। तो गोल होने के कारण क्या होता था ना, जो भी यहाँ से हवा आता था ना, वो हवा काफ़ी ज़ोर से साउंड करता था, इससे जब टकराता था मेट्रो ट्रेन से। तो चूँकि देखिए जापान में आपका जो आपका साउंड पोल्यूशन को लेके काफ़ी ज़्यादा अवेयर है लोग, है ना, तो वहाँ इसके लिए काफ़ी ज़्यादा बुरा माना जाता, काफ़ी बहुत बड़ा इसमें आवाज़ आता था। तो वहाँ के जो इंजीनियर हैं उन्होंने सोचा कि कैसे इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, आउटकम पा सकते हैं, इससे हम लोग सुधार कर सकते हैं, क्या ऐसा करें कि ये साउंड ना हो। तो वहाँ के इंजीनियरिंग जो थे इंजीनियर, उन्होंने नोटिस किया कि इसको किंग फिशर बर्ड को नोटिस किया कि कैसे वो यहाँ से जो आपका पानी से आपकी मछली पकड़ लेती है, आपके यहाँ से पानी से खाने की चीज़ें उठा लेती है। और होता क्या है ना कि जैसे कि पानी में हलचल होगी यहाँ पर, वैसे ही जो मछलियाँ रहेंगी, जो भी जीव जंतु रहेंगे, वो क्या हो जाते हैं, अपने आप हट जाते हैं ना, जैसे कुछ हलचल होगी। लेकिन मान लीजिए कोई ऊपर से आ रहा है तो कब हटेंगे वो, जब तक कोई साउंड ना हो। साउंड हुआ मतलब ये गायब हो जाए। तो जब किंग फिशर की बात की, जब इसको ऑब्जर्व किया गया तो पाया गया ना कि इसके आगे का जो चोच रहता है ना, काफ़ी नुकीला टाइप रहता है। तो ये जैसे ऊपर से आता है ना, सीधे में आता है या तिरछे में आता है और हवा को चीरते हुए आता है। जैसे चीरते आता है तो क्या होता है ना, साउंड का प्रोपगेशन नहीं हो पाता है, साउंड रिलीज नहीं होता, या फिर रिलीज होता है तो बहुत कम अमाउंट में होता है, जिस कारण ये अपना जो शिकार रहता है उसको पकड़ लेता है। तो इसी पे यहीं से दिमाग आपका आ गया कि नहीं, अब हम लोग बुलेट जो ट्रेन रहेगा उसका जो आगे का पोर्शन रखेंगे उसको ऐसा रखेंगे। तो देखिए ये आगे का पोर्शन ऐसा है, तो अब ये क्या करता है, हवा को चीरते हुए जाता है, जिसके कारण क्या नहीं होता है, साउंड नहीं इमिट होता है, साउंड प्रोपोगेट नहीं होता है। बात करें तो जो IIT ने ऑफिशियली क्या सेट का, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। You do not have to be either a biologist और an engineer to learn biomimicry, all you need is curiosity.
ठीक है, तो उन्होंने क्या करा है कि आपको अगर आपको अगर Biomimicry करना है तो आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको बायोलॉजी आना चाहिए या फिर आप एक इंजीनियर होना चाहिए, इंजीनियरिंग आपको आना चाहिए या लर्न होना चाहिए। इसके लिए आपको Biomimicry की ज़रूरत नहीं है। आपको बस ज़रूरत क्या है, क्यूरोसिटी की, आपको चीज़ों को जानने की उत्सुकता की, आपको चीज़ों को समझने की जो आपका क्यूरोसिटी है उसकी ज़रूरत है। Curious enough to look at a lotus leaf and ask the question like how does a lotus leaf remain clean. जैसे कि उन्होंने एग्जांपल में दिया, ये ऑफिशियल उसका स्टेटमेंट रहा है जिसमें उन्होंने कहा कि क्यूरियोसिटी के बात की कि आपको Biomimicry करनी है, जाननी है, तो आपको के लिए केवल क्यूरियोसिटी होना चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बायोलॉजिस्ट हो या इंजीनियर हो, है ना। उन्होंने कहा क्यूरियस से रिलेटेड बताया कि जैसे कि आप लोटस लीफ को देख सकते हैं और क्वेश्चन कर रहे हैं कि आखिर ये लोटस लीफ इतना साफ क्यों है। जैसे कि आपको बहुत सारे पत्ते देखते होंगे वो काफ़ी गंदे होते थे, लेकिन गंदे हो जाते हैं, लेकिन जो आपको लोटस लीफ है गंदा नहीं होता। इससे रिलेटेड आपको एग्जाम्पल दिया गया इसमें। नेक्स्ट हम लोग जब बात करें, है ना, तो ये आपका इंस्टीट्यूशन जो मद्रास का है वो आपको बहुत जल्द ऑफर करेगा, ये फुल सेमेस्टर रहेगा, इलेक्टिव कोर्स रहेगा, है ना। ये इंस्पिरेशन देगा हम लोग को solve problem solve and complex problem solve करने के लिए। नेचर से हम लोग सीखेंगे और वो कॉम्प्लेक्स जो प्रॉब्लम है सॉल्व करेंगे। अब जो आपको बात करना है वो बात करना है किसके बारे में। अब हम लोग बात करेंगे स्टेगेट सेंटर। ये क्या एक मॉल है, और जो हुआ क्या था ना कि जिम्बाब्वे में एक इंजीनियर को ऐसा काम सौंपा गया था कि आप एक ऐसा मॉल बना दीजिए जो कि फुल एसी रहे। काफ़ी ज़्यादा ऑफिस था उसका, उस वहाँ पर ऑफिस भी थे, तो काफ़ी बड़ा जो मॉल था काफ़ी बड़ा होने वाला था, जो बिल्डिंग था उसका साइज़ काफ़ी बड़ा होने वाला था। और ये काम दिया गया किसको, मिक पियर्स को दिया गया कि आप ऐसा बनाइए बिल्डिंग जिसमें हम ज़्यादा एसी नहीं लगा सकते लेकिन वो घर ठंडा होना चाहिए। तो मिक पियर्स ने काफ़ी ज़्यादा ऑब्जर्व किया और ये जानने किया कि जो टर्मिट जो आपका मॉन्ड रहता है, है ना, जो आपका टर्मिट मॉन्ड रहता है वो इतना ठंडा कैसे रहता है, जो दीमक का घर रहता है वो इतना ठंडा कैसे होता है। तो उसने नोटिस किया कि जो आपका ये टर्मिट मॉन्ड रहता है इसमें कई सारे छेद रहते हैं, कई सारे होल्स रहते हैं, है ना, जिससे ठंडा हवा आता है अंदर और गर्म हवा बाहर निकल जाता है। क्या होता है, दिन में ठंडा हवा आता है, रात में गर्म हवा बाहर निकल जाता है। तो उसी तरीके से उन्होंने डिजाइन कर दिया ये बिल्डिंग उसी कॉन्सेप्ट पे। यहीं से आपको उसने सीखा ना, तो ये क्या हो गया, Biomimicry, इसी का नकल किया, मिमिक्री में नकल किया, इसी का नकल किया और ये बिल्डिंग तैयार कर दिया, जिसमें आप देख सकते हैं कई सारे यहाँ पर होल बनाए गए हैं और इसको ठंडा रखने की कोशिश की गई है कि कैसे इसको ठंडा रखा जा सके, और ये बनके सक्सेसफुल तैयार भी हो गया है। तो आपका काफ़ी कम पैसे में, काफ़ी कम खर्च में आपका ये निपट भी गया। अब बात कर लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे, आप देख सकते हैं फिन्स। फिन्स तो आपको पता होगा, मछली का जो ये पोर्शन रहता है इसको फिन्स कहते हैं।
और जो आपका ये पोर्शन रहता है इसको भी हम लोग फिन्स करते हैं। ये हम लोग क्या स्क्यूबा ड्राइव डाइविंग करते हैं तो हम लोग यूज करते हैं। तो ये कहीं ना कहीं इसी से तो इंस्पिरेशन लेके इसको बनाया गया है ना कि मछली आखिर क्यों क्यों वाटर में आराम से तैर लेती है लेकिन हम लोग नहीं तैर पाते हैं, एक रियल इंसान आराम से नहीं तैर पाता। तो उसके लिए क्या बनाया गया, फिन्स बनाया गया उसकी सहूलियत के लिए। अब बात करें कि सबसे पहले अगर किसी ने जो आपका Biomimicry ट्राई की थी वो क्या था, लियोनार्डो डिविंची। आप लोग सबको ही जानते होंगे लियोनार्डो डिविंची, जो कि फेमस पेंटर भी थे, जिन्होंने मोनालिसा का पेंटिंग भी बनाई है। तो उन्होंने ट्राई किया था, उन्होंने किसकी बात की थी, जो आपको एरोप्लेन बनाने की बात की थी। और जो आपको इंसान रहते हैं ना, इंसान के हैंड में ही आपका क्या फिट करने की बात की थी, पंख। और ये किससे इंस्पिरेशन लेता था, ये आपका इंस्पिरेशन लेता था बैट से, आपका चमगादड़ से इंस्पिरेशन लिया गया था। तो कहीं ना कहीं Biomimicry हमारे डेली लाइफ के काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती है, क्योंकि उसके पास हर चीज़ का सॉल्यूशन है। और देखिए भगवान ने जो भी चीज़ें बनाई है काफ़ी ज़्यादा वेल अरेंज बनाई है, है ना, काफ़ी ज़्यादा। आप यही देख सकते हैं ना कि मान लीजिए आपका नाक बंद हो गया, सिंपल सा बात है, आपका नाक बंद हो गया है और आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, आपके नाक में दो छेद है, एक नाक बंद मतलब नाक में आपका है, ये आपका मान लीजिए नाक है, नाक में आपका दो छेद है, अगर ये नाक बंद हो गया, इधर साइड बंद हो गया तो आप यहाँ से ले सकते हैं, अगर दोनों बंद हो गया है तो आप मुंह से ले सकते हैं, है ना। तो ये कितनी अच्छी कारीगरी की गई है गॉड के द्वारा भी, और उन्होंने हर चीज़ को एक स्पेशलाइजेशन दिया है, स्पेशल चीज़ दी है, तो उसी से हम लोग को सीख सकते हैं और अपने कॉम्प्लेक्स लाइफ के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था Biomimicry. और आपको भी अगर इंटरेस्टेड हो, अगर आप भी इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए, तो यार एक बार comment करना, मैं भी तो देखूँ किसको किसको इंटरेस्ट है इस सब्जेक्ट को पढ़ने में। So have a nice day guys, bye bye, keep learning. I hope कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। Bye bye.